हेलो फ्रेंड्स, ये मेरा वीडियो जो है मेरे पिछले video infix to postfix conversion के बेसिस पे same infix to prefix conversion using stack का है और ये मेरे व्यूअर की रिक्वेस्ट पे है और मैं आप सभी की बहुत थैंकफुल हूँ कि आप मुझे बहुत मोटिवेट करने के लिए अच्छे अच्छे कमेंट्स भेजते हैं। और देखिए, मैं एक इमेच्योर जो है यूट्यूबर हूँ, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आपको कुछ भी अगर इम्प्रूवमेंट जहाँ पे भी लगे तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। तो देखिए, इस वीडियो में हम infix to prefix conversion का देखेंगे। तो अगर आप ये फ्लो चार्ट देख लें infix to prefix conversion का, तो आपने पहले जो मेरा वीडियो अगर infix to postfix देखा है तो उसके बाद आपको कुछ ज्यादा नहीं करना है। सबसे पहले जो एक्सप्रेशन दे रखा है जिसको आपको infix से prefix में कन्वर्ट करना है तो उसको रिवर्स कर लेना है। जब आप रिवर्स कर लेंगे तो जो उसकी जो ब्रैकेट्स हैं वो ब्रैकेट्स जो है ओपनिंग ब्रैकेट और क्लोजिंग ब्रैकेट, उनको जो है इंटरचेंज करना। जहां पे ओपनिंग ब्रैकेट आ रही है रिवर्स स्टेटमेंट में, जहां पे ओपनिंग ब्रैकेट आ रही है उसको क्लोजिंग ब्रैकेट से रिप्लेस करना है और क्लोजिंग ब्रैकेट को ओपनिंग ब्रैकेट से रिप्लेस करना है। उसके बाद आपको सिंपली जो सेम algorithm है infix to postfix आपको conversion कर देना है। और जब आप conversion कर देंगे infix to postfix, उसके बाद फिर से आपको जो है कंप्लीट जो आपके पास रिजल्ट आया है उसको रिवर्स कर देना है और वो ही उल्टा कर देना है उस रिजल्ट को। तो देखिए, आपको सिर्फ क्या करना है, एक बार स्टार्टिंग में रिवर्स करना है, उसके बाद जो पैरेंथेसिस है ओपनिंग को क्लोजिंग बनाना है, क्लोजिंग को ओपनिंग बनाना है। उसके बाद आपको infix to postfix conversion apply कर देना है और बाद में जो है एक्सप्रेशन को रिवर्स कर देना है। अब चलिए हम एक एग्जाम्पल के साथ इसको डिटेल में समझते हैं कि कैसे करना है। अब देखिए, हमें एग्जाम्पल है हमारे पास में कि small bracket a plus b raise to power c bracket close into d plus e raise to power five. तो सबसे पहले हम इसको रिवर्स कर लेंगे। रिवर्स में उल्टे उल्टा कर लेना है, सिंपली आपको कुछ नहीं करना, उल्टा कर लेना है। राइट साइड से चलिए तो five raise to power e plus d star, फिर ये जो है closing bracket c raise to power, फिर बी प्लस ए और ओपनिंग ब्रैकेट। अब देखिए आपको क्या करना है, जहां पे भी आपकी जो है ओपनिंग ब्रैकेट आ रही है उसको क्लोजिंग ब्रैकेट से और क्लोजिंग ब्रैकेट को ओपनिंग ब्रैकेट से। तो हमारे पास क्या आ गया, five raise to power e plus d into bracket opening bracket c raise to power b plus a close bracket close. ये आपके पास एक्सप्रेशन आ गया। अब आपको जैसे आपने पिछले मेरे लेक्चर में देखा है, इस एक्सप्रेशन को आपको postfix में कन्वर्ट कर लेना है। तो स्टार्टिंग में जो है इनिशियली आपका जो stack है वो एम्प्टी है और आउटपुट भी कुछ नहीं है और आपके पास ये एक्सप्रेशन है। तो पहला जो फिर एक्सप्रेशन को आप लेफ्ट से राइट ट्रेवर्स कर रहे हैं तो पहला लेटर फाइव है, तो फाइव क्योंकि स्ट्रिंग है तो ये सीधे आउटपुट में अपेंड हो जाएगा। नेक्स्ट लेटर देखिए, रेज टू पावर है। तो जब आपको ये पता है कि एक्सप्रेशन जब भी कोई मतलब ऑपरेटर आता है, जब भी आपकी कोई स्ट्रिंग आती है, ऑपरेंड आता है, तो आप उसको आउटपुट में ऐड कर देते हैं। और जब आपका ऑपरेटर आता है तो आपको stack पे देखना है कि stack पे क्या है। तो इस टाइम पे हमारा stack क्योंकि एम्प्टी है तो हम रेज टू पावर एक्सप्रेशन को सिंपली stack पे ऐड कर देंगे। और नेक्स्ट हमारा ई था तो ई को आपने स्ट्रिंग में ऐड कर दिया। उसके बाद देखिए आपके पास में जो ऑपरेटर आया वो प्लस आया। प्लस ऑपरेटर जब आपके पास एक्सप्रेशन में आया तो आप देखेंगे कि stack पे क्या है। stack पे एक्सपोनेंशियल है, तो stack पे एक्सपोनेंशियल है तो एक्सपोनेंशियल की प्रायोरिटी हायर है एज कंपेयर टू प्लस के, तो एक्सपोनेंशियल को निकाल के आउटपुट स्ट्रिंग में ऐड कर देना है और जो प्लस ऑपरेटर आया उसको जो है आपने stack पे इंसर्ट कर दिया। आपके पास में नेक्स्ट जो है डी है, तो डी को सिंपली आपको, क्योंकि डी आपका ऑपरेंड है, आपने आउटपुट स्ट्रिंग में ऐड कर दिया। फिर आपके पास में स्टार ऑपरेटर है, मल्टीप्लीकेशन ऑपरेटर, तो जो मल्टीप्लीकेशन ऑपरेटर है और stack पे क्या है, प्लस है, तो क्योंकि प्लस की जो प्रायोरिटी है कम है मल्टीप्लीकेशन से, तो मल्टीप्लीकेशन सिंपली stack में ऐड हो जाएगा। उसके बाद आपके पास डी आया तो डी ऑपरेंड है, आपने स्ट्रिंग में ऐड कर दिया। फिर आपके पास क्या आ रहा है, फिर आपके पास ओपनिंग ब्रैकेट आ रही है, ओपनिंग ब्रैकेट को भी सिंपली आपको stack पे ऐड कर देना है, पुश कर देना है। अब आप देखिए आपके पास में सी आया तो सी को आपने आउटपुट स्ट्रिंग में, क्योंकि सी क्या है, ऑपरेंड है, तो ऑपरेंड को आपने जो है आउटपुट स्ट्रिंग में ऐड कर दिया। जब सी के बाद में आप देख रहे हैं कि अब आपके पास में ये आ गया है एक्सपोनेंशियल, मतलब रेज टू पावर। जब एक्सपोनेंशियल आया है तो फिर आपको stack पे देखना है, और stack पे क्योंकि ओपनिंग ब्रैकेट है तो आपको जो है एक्सपोनेंशियल को भी एज इट इज ऐड कर देना है। उसके बाद देखिए आपके पास में बी आया तो बी को आपने जो है एक्सप्रेशन में ऐड कर दिया, आउटपुट स्ट्रिंग में ऐड कर दिया। फिर आपके पास में प्लस आया तो आपने stack पे देखा, उस टाइम पे stack पे क्या था, एक्सपोनेंशियल था या रेज टू पावर था, तो रेज टू पावर को आपने निकाल के उसको वहां से पॉप करके और आपने आउटपुट स्ट्रिंग में डाल दिया, और जो है फिर आपके पास जो प्लस था उसको प्लस को आपने stack पे पुश कर दिया। फिर आपके पास ए आया तो ए को आपने आउटपुट स्ट्रिंग में डाल दिया। अब देखिए आपके पास में क्लोजिंग ब्रैकेट आ गई है। जब क्लोजिंग ब्रैकेट आ जाती है तो सिंपली आपको जो है stack से पॉप करना है और जो है उसको ऐड करना है आउटपुट स्ट्रिंग में। तो stack से जो है देखिए, दो चीजें आप देख रहे होंगे, एक तो जो एक्सप्रेशन है, जो ऑपरेट ऑपरेटर है, जो ऑपरेंड है वो तो डायरेक्टली आपके जा रहे हैं आउटपुट स्ट्रिंग में, और जो ऑपरेटर है वो डिपेंड करता है कि उसके जो है प्रायोरिटी पे कि वो stack पे जाएगा पहले या वो सीधे जो है आउटपुट स्ट्रिंग में ऐड हो जाएगा। तो जब ये क्लोजिंग ब्रैकेट आई तो तब तक हमें पॉप करते रहना है और आउटपुट स्ट्रिंग में ऐड करते रहना था जब तक हमें ओपनिंग ब्रैकेट ना मिल जाए। तो हमने प्लस को पहले पॉप कर लिया, प्लस को पॉप करने के बाद हमें ओपनिंग ब्रैकेट मिल गई तो फिर हमने वहाँ स्टॉप कर दिया। अब हमारी जो स्ट्रिंग है जब एम्प्टी हो जाती है, अब हमारी स्ट्रिंग हो गई एम्प्टी, जब स्ट्रिंग एम्प्टी हो जाती है तो stack पे जितने भी वन बाय वन आप पॉप करते जाइए और उसको जो है आउटपुट स्ट्रिंग में ऐड करते जाइए। तो इसलिए हमने मल्टीप्लिकेशन और प्लस को भी निकाल लिया। अब देखिए आपने ये infix to postfix conversion कर लिया। अगर आपको इसमें क्लियरिटी नहीं हो तो आप मेरा previous video infix to postfix conversion वाला देख सकते हैं। अब आपके पास में आपको कुछ नहीं करना है, आपको ये जो आउटपुट मिला है उसको रिवर्स कर देना है। मतलब आपको राइट साइड से पहले प्लस आपका आ गया, फिर मल्टीप्लिकेशन आ गया, फिर अगेन प्लस आ गया, A raise to power B C D raise to power E five. ये आपका जो है infix to prefix, ये जो आपका एक्सप्रेशन है, ये एक्सप्रेशन जो आपने स्टार्टिंग में आपकी प्रॉब्लम ली थी उसका जो है infix conversion है। मतलब ये आपका हो गया, सॉरी infix नहीं, सॉरी जो आपने infix प्रॉब्लम ली थी उसका prefix conversion है। तो इस तरीके से आप infix से prefix में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपको एक बार फिर से रिवाइज करवा देती हूँ। जब आपको infix से prefix conversion करना है तो आपको मैथमेटिकली कुछ नहीं सीखना, मैथमेटिकली सिर्फ आपको infix to postfix ही सीखना है यूजिंग stack, और बीच में सिर्फ आपको दो बार रिवर्स करना है। स्टार्टिंग में आपको जो एक्सप्रेशन दे रखा है उसको रिवर्स कर लीजिए, ओपनिंग और क्लोजिंग ब्रैकेट्स को भी रिवर्स कर दीजिए, मतलब जहां पे ओपनिंग ब्रैकेट है वहां पे क्लोजिंग को रिप्लेस कर दीजिए और जहां क्लोजिंग ब्रैकेट है वहां ओपनिंग ब्रैकेट को से रिप्लेस कर दीजिए। फिर आपको जो आपकी algorithm है infix से postfix की वो अप्लाई कर दीजिए। जो आपके पास आउटपुट एक्सप्रेशन आता है उसको फिर आप उल्टा कर दीजिए, ये आपका infix to prefix आ गया। तो thanks friends, और अगर मान लीजिए आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।